मोर दुलरुआ देशवासी मन नमस्कार। हमन सब ला पता है आज मेजर ध्यानचंद जी कर जन्म जयंती है और हमर देश उनकर याद में एला राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाथे भी। मैं सोचत रहन कि शायद इस समय मेजर ध्यानचंद जी कर आत्मा जहां भी होही बहुत ही प्रसन्नता कर अनुभव करत होही, काबर की दुनिया में भारत कर हॉकी कर डंका बजाए कर काम ध्यानचंद जी कर हॉकी हर करिस है। और चार दशक बाद करीब करीब इकतालीस साल के बाद भारत के नौजवान हर बेटा बेटी हर हॉकी के अंदर फिर से एक जान भरे कर काम करिन है। और कितना ही पदक क्यों ना मिल जाए, जब तक हॉकी में पदक नहीं मिलेल भारत कर कोई भी नागरिक विजय कर आनंद नहीं ले सकत है। और ए बार ओलंपिक में हॉकी कर पदक मिलिस, चार दशक के बाद मिलिस। राउर मन कल्पना कर सकत हो मेजर ध्यानचंद जी कर दिल पर, उनकर आत्मा पर वो जहां होही वहां कितना प्रसन्नता कर अनुभव करत होही। और ध्यानचंद जी कर पूरा जीवन खेल ला समर्पित रहिस। और एकर से आज जब हमर देश के नौजवान मन में, हमर बेटा बेटी मन में खेल के प्रति आकर्षण नजर आता है। माता पिता ला भी अगर बच्चा खेल में आगे जाता है तो खुशी होता है। ये जो ललक दिखत है ना, मैं समझत हूँ यही मेजर ध्यानचंद जी ला बहुत बड़ा श्रद्धांजलि है। संगवारी हो, जब खेल कूद कर बात होथे ना तो स्वाभाविक है हमर सामने पूरा युवा पीढ़ी नजर आयल। और जब युवा पीढ़ी के तरफ हमन गौर से देखथन कितना बड़ा बदलाव नजर आता है। युवा कर मन बदल चुकी से और आज कर युवा मन घिसा पिटा पुराना तौर तरीका से कुछ नया करना चाहता है, हटकर के करना चाहत है। आज कर युवा मन बने बनाए रास्ता पर चलना नहीं चाहत है, वो नया रास्ता बनाना चाहत है, एकदम नया जगह पर कदम रखना चाहत है। मंजिल भी नया, लक्ष्य भी नया, राह भी नया और चाह भी नया। अरे एक बार मन में ठान लेथे ना युवा, जी जान से जुट जायल, दिन रात मेहनत करत है। हमन देखत हन अभी कुछ समय पहले ही भारत हर अपन अंतरिक्ष क्षेत्र ला खुला करिस है और देखते ही देखते युवा पीढ़ी मन वो मौका ला पकड़ लेहिन और एकर लाभ उठाए बर कॉलेज के छात्र मन, विद्यालय के छात्र मन, निजी क्षेत्र में काम करे वाला नौजवान मन बढ़ चढ़ कर आगे आइन। और मोला पूरा भरोसा है आए वाला दिन में बहुत बड़ा संख्या ऐसे सैटेलाइट कर होही जो हमर युवा मन, हमर छात्र मन, हमर कॉलेज कर, हमर विश्वविद्यालय कर लैब में काम करे वाला विद्यार्थी मन काम करिन होही।
यही तरह आज जहां भी देखथन, कोई भी परिवार में जाबो, कितना ही संपन्न परिवार हो, पढ़ल लिखल परिवार हो, लेकिन अगर परिवार में नौजवान से बात करब तो का कहत होही, वो अपन पारिवारिक जो परंपरा से हटकर के कहत है, मैं तो स्टार्टअप करहूँ, स्टार्टअप्स में चला जाहूँ, यानी खतरा लेहे में ओकर मन उछलत है। आज छोटा छोटा शहर में भी स्टार्टअप संस्कृति कर विस्तार होता है और मैं ओमे उज्जवल भविष्य कर चिन्हारी देखत हूँ। अभी कुछ दिन पहले ही हमर देश में खिलौना कर चर्चा होत रहिस। देखते ही देखते जब हमर युवा मन के ध्यान में ये विषय हर आइस तो ओमन भी मन में ठान लेहिन कि दुनिया में भारत के खिलौना कर पहचान कैसे बने और नया नया प्रयोग करत हैं। और दुनिया में खिलौना कर बहुत बड़ा बाजार है, छः सात लाख करोड़ कर बाजार है। आज भारत कर हिस्सा बहुत कम है, लेकिन खिलौना कैसे बनाना है, खिलौना में अलग अलग तरीका का होही, खिलौना में तकनीकी का होही, बच्चा मन कर दिमाग के अनुरूप खिलौना कैसे होही, आज हमर देश कर युवा ओकर ओर ध्यान केंद्रित करत है, कुछ सहयोग करना चाहत है। संगवारी हो, एक और बात जो मन ला खुशी से भर देथे और विश्वास ला और मजबूत करेल, वो का है? कभी राउर मन सोचे हा? आमतौर पर हमर यहाँ स्वभाव बन चुकी से होता है, चलता है यार, लेकिन मैं देखत हूँ मोर देश कर युवा मन अब सबसे अच्छा की तरफ अपन आप ला केंद्रित करत है, सबसे बढ़िया करना चाहत है, सबसे अच्छा तरीका से करना चाहत है। ये भी राष्ट्र कर बहुत बड़ा शक्ति बनकर उभरही। संगवारी हो, ए बार ओलंपिक हर बहुत बड़ा प्रभाव पैदा करिस है। ओलंपिक कर खेल पूरा हुईस और अभी पैरालिंपिक खेल चलत है। देश ला हमर एक खेल जगत में जो कुछ भी हुईस, विश्व कर तुलना में भले ही कम लगत होही, लेकिन विश्वास भरे बर बहुत कुछ हुईस है। आज युवा सिर्फ खेल कर तरफ ही देखत है ऐसा नहीं है, लेकिन वो ओकर से जुड़ल संभावना कर तरफ भी देखत है, ओकर पूरा पर्यावरण ला बहुत बारीकी से समझत है, ओकर क्षमता ला समझत है और कोई ना कोई रूप में खुद ला जोड़ना भी चाहत है। अब वो पारंपरिक चीज मन से आगे जाकर नया क्षेत्र ला अपनात है। और मोर देशवासी मन, जब इतना बड़ा गति आइस है, हर परिवार में खेल कर चर्चा शुरू हुई से, राउर मन ही बतावा मोला, का एक गति ला अब थमने देना चाहिए, रुकने देना चाहिए? जी नहीं। राउर भी मोर तरह ही सोचत हुई हो। अब देश में खेल, खेलकूद, खिलाड़ी, खिलाड़ी उत्साह अब रुकना नहीं है। ये गति को पारिवारिक जीवन में, सामाजिक जीवन में, राष्ट्र जीवन में स्थायी बनाना है। ऊर्जा से भर देना है, लगातार नया ऊर्जा से भरना है। घर हो, बाहर हो, गांव हो, शहर हो, हमर खेल कर मैदान भरा होना चाहिए। सब खेलें, सब खिलें। और राउर मन याद है ना, मैं लाल किला से का कहे रहन, सबकर प्रयास। जी हाँ, सबकर प्रयास। सबकर प्रयास से ही भारत खेल में वो ऊंचाई प्राप्त कर सकत है जेकर वो हकदार है। मेजर ध्यानचंद जी जैसे लोग मन राह दिखाइन और आगे बढ़ना हमर जिम्मेदारी है। बछर बाद देश में ऐसा समय आइस है कि खेल के प्रति परिवार हो, समाज हो, राज्य हो, राष्ट्र हो, एक मन से सब लोग मन जुड़त हैं। मोर प्यारा नौजवान मन, हमन ला ये अवसर कर फायदा उठात अलग अलग प्रकार के खेल में महारत भी हासिल करना होही। गांव-गांव में खेल कर प्रतियोगिता लगातार चलते रहना चाहिए। प्रतियोगिता से ही खेल कर विस्तार होही, खेल कर विकास होही, खिलाड़ी भी वही में से निकल ही। आवा हम सभी देशवासी मन ये गति ला जितना आगे बढ़ाए सकत हन, जितना योगदान हमन दे सकत हन, सबकर प्रयास ये मंत्र से साकार करके दिखाई। मोर दुलरुआ देशवासी मन, कल जन्माष्टमी कर महापर्व हवे। जन्माष्टमी कर ये परब यानी भगवान श्री कृष्ण के जन्म कर परब। हमन भगवान के सब स्वरूप से परिचित हन। नटखट कन्हैया से लेकर के विराट रूप धारण करे वाला कृष्ण तक, शास्त्र सामर्थ्य से लेकर शस्त्र सामर्थ्य वाला कृष्ण तक, कला हो, सुंदरता हो, माधुर्य हो, कहाँ कहाँ कृष्ण है। लेकिन ये बात मैं एकर से करत हूँ कि जन्माष्टमी से कुछ दिन पहले मैं एक ऐसा दिलचस्प अनुभव से गुजरे हूँ, तो मोला मन करत है ये बात मैं राउर मन से करूँ। राउर मन ला याद हो ही ये महीना कर 20 तारीख को भगवान सोमनाथ मंदिर से जुड़ल निर्माण कार्य कर लोकार्पण करल गए रहिस। सोमनाथ मंदिर से 3-4 किलोमीटर की दूरी पर ही भालका तीर्थ है। ये भालका तीर्थ वो है जहां भगवान श्री कृष्ण हर धरती पर अपन अंतिम समय गुजारे रहिन। एक प्रकार से ये लोक कर उनकर लीला कर यहाँ समापन हो रहिस। सोमनाथ ट्रस्ट के माध्यम से ये सारा क्षेत्र में विकास कर बहुत सारा काम चलता है। मैं भालका तीर्थ और वहाँ होत काम के बारे में सोचत ही रहन कि मोर नज़र एक सुंदर सा कलाकार किताब पर पड़िस। ये किताब मोर घर के बाहर कोई हर छोड़कर गए रहिस। एमे भगवान श्री कृष्ण कर अनेक रूप, अनेक भव्य तस्वीर है।
बड़ा मोहक तस्वीर है और बहुत ही अर्थपूर्ण तस्वीर है। जब मैं एक किताब कर पन्ना पलटना शुरू करें तो मोर जिज्ञासा और बढ़ गईस। जब मैं एक किताब और ओकर बहुत सारा फोटो मन ला देखेन तो ओमे मोर बर लिखल एक संदेश ला पढ़ेन तो मोर मन करिस कि जो ये संदेश लिखिन है उनकर से मैं मिलो। मोर ऑफिस कर माध्यम से मैं उनकर से संपर्क करें। दूसर ही दिन उनकर से मिले बर मैं बुलावा भेजन। मोर जिज्ञासा इतना रहिस कि ये कला के किताब ला देख के, श्री कृष्ण के अलग अलग रूप ला देख के इतना जिज्ञासा में मोर मुलाकात हुईस जदू रानी दासी जी से। वो अमेरिकन है, जन्म अमेरिका में होए रहिस, लालन पोषण अमेरिका में होइस। जदू रानी दास जी इस्कॉन से जुड़िन हैं, हरे कृष्णा आंदोलन से जुड़िन हैं और उनकर एक बहुत बड़ा विशेषता है, भक्ति कला में वो निपुण है। राउर मन जाना था, अभी दो दिन बाद ही एक सितंबर को इस्कॉन के संस्थापक श्रील प्रभुपाद जी स्वामी जी कर 125वीं जयंती है। जदू रानी दासी जी यही सिलसिला में भारत आइन हैं। मोर सामने बड़ा सवाल ये रहिस कि जिनकर जन्म अमेरिका में हुईस, जो भारतीय भाव से इतना दूर रहिन, वो आखिर कैसे भगवान श्री कृष्ण कर इतना मोहक फोटो बनाए सकता है। मैं उनकर से लंबा बात करें, लेकिन मैं राउर मल्ला उनकर से जो बात हुई से ओकर कुछ हिस्सा सुनाना चाहत हूँ।
Jadurani ji, Hare Krishna. I have read a little about Bhakti art, but tell our listeners more about it. Your passion and interest towards it is great.
So, uh, Bhakti art, we have one article in the Bhakti Art Illuminations which explains how this art is not coming from the mind or imagination, but it's from the ancient Vedic scriptures like Brahma Samhita, um, Venum Karaini Patitam Skalitam Sikanda, from uh, the Goswamis of Vrindavan, from uh, Lord Brahma himself, uh, Ishvara Paramakrishna Satchidananda Vigraha, how he carries a flute, how all of his senses can act for any other sense. And Srimad Bhagavatam, Baraha Bitang Natavaravapum Karnayo Karnikaram, everything. He wears a karnikar flower on his ear. He makes the impressions of his lotus feet all over the land of Vrindavan. The cowherd boys sing of his glories. His flute attracts the hearts and minds of all fortunate beings. So everything is from the ancient Vedic scriptures. And the power of the scriptures, which are coming from transcendental personalities, and the pure devotees who are bringing it. The art has their power, and that's why it's transformational. It's not my power at all.
Jadurani ji, I have one different type of question for you. Since 1966, in a way, and from 1976 physically, you have been associated with India for long. Will you please tell me, what does India mean to you?
Prime Minister Ji, India means everything to me. I was mentioning, I think, to the uh, Honorable President a few days ago that India has come up so much in technical advancement and following the West very well with Twitter and Instagram and iPhones and big buildings and so much facility. But I know that that's not the real glory of India. What makes India glorious is the fact that Krishna himself, the Avatari, appeared here. And all the avatars appeared here. Lord Shiva appeared here. Lord Ram appeared here. All the holy rivers are here. All the holy places of Vaishnava culture are here. And so India, especially Vrindavan, is the most important place in the universe. Vrindavan is the source of all the Vaikuntha planets, the source of Dwarka, the source of the whole material creation. So I love India.
Thank you Jadurani ji. Hare Krishna.
संगवारी हो, दुनिया के लोग जब आज भारतीय आध्यात्म और दर्शन के बारे में इतना कुछ सोचत हैं तो हमर भी जिम्मेदारी है कि हमन अपन ये महान परंपरा ला आगे लेकर जाई। जो कालबाही है ओला छोड़ना ही है, लेकिन जो कालातीत है ओला आगे भी ले जाना है। हमन अपन परब ला मनाई, ओकर वैज्ञानिकता ला समझी, ओकर पीछे के अर्थ ला समझी। इतना ही नहीं, हर परब में कोई ना कोई संदेश है, कोई ना कोई संस्कार है। हमन ला एला जानना भी है, जीना भी है और आए वाला पीढ़ी के लिए विरासत के रूप में ओला आगे बढ़ाना भी है। मैं एक बार फिर सभी देशवासी मन ला जन्माष्टमी कर बहुत बहुत शुभकामना देत हूँ। मोर दुलरुआ देशवासी मन, ये कोरोना के समय में स्वच्छता के बारे में मोला जितना भी बात करना चाहिए, लगत है शायद ओमे कुछ कमी आए गई से। मोला भी लगत है कि स्वच्छता के अभियान ला हमन ला रत्ती भर भी ओझल नहीं होए देना है। राष्ट्र निर्माण के लिए सबकर प्रयास कैसे सबका विकास करही, एकर उदाहरण हमन ला प्रेरणा भी देत है और कुछ करे बर एक नया ऊर्जा भी भरत है, नया विश्वास भी भरत है, हमर संकल्प में जान भी फूकत है।
हमन ये भली भांति जानत हन कि जब भी स्वच्छ भारत अभियान कर बात आयल तो इंदौर कर नाम भी आयल, काबर कि इंदौर हर स्वच्छता के संबंध में अपन एक विशेष पहचान बनाइस है। इंदौर कर नागरिक मन एकर बर अभिनंदन के अधिकारी भी हैं। हमर इंदौर कई बछर से स्वच्छ भारत रैंकिंग में पहले नंबर पर बनल है। अब इंदौर के लोग स्वच्छता के बारे में ये रैंकिंग से संतोष पाए के बैठना नहीं चाहत हैं, वो आगे बढ़ना चाहत हैं, कुछ नया करना चाहत हैं। और ओमन का मन में ठान लेहिन है, ओमन वाटर प्लस सिटी बनाए रखे बर जी जान से जुटिन है। वाटर प्लस सिटी यानी ऐसा शहर जहां बिना उपचार के कोई भी सीवेज कोई भी सार्वजनिक जल स्रोत में नहीं डालल जाथे। यहाँ के नागरिक मन खुद आगे आकर अपन नाली मन ला सीवर लाइन से जोड़िन है। स्वच्छता अभियान भी चलाल जात है। ये वजह से सरस्वती और कान्हा नदी में गिरे वाला गंदा पानी भी काफी कम हो गई से और उनमें सुधार नजर आता है। आज जब हमार देश आज़ादी कर अमृत महोत्सव मनात है तो हमन ला ये याद रखना है कि स्वच्छ भारत अभियान के संकल्प ला हमन ला कभी भी मंद नहीं पड़ने देना है। हमर देश में जितना ज़्यादा शहर वाटर प्लस सिटी होही उतना ही स्वच्छता भी आगे बढ़ी, हमर नदी भी साफ होही, पानी बचाए कर एक मानवीय जिम्मेदारी निभाए कर संस्कार भी होही। संगवारी हो, मोर सामने एक उदाहरण बिहार के मधुबनी से पहुंची से। मधुबनी में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कृषि विश्वविद्यालय और वहां कर स्थानीय कृषि विज्ञान केंद्र मिलकर एक अच्छा प्रयास करीन है। एकर लाभ किसान मन ला तो मिलत ही है, एकर से स्वच्छ भारत अभियान ला भी एक नया ताकत मिली से। विश्वविद्यालय कर ये पहल कर नाम है सुखेत मॉडल। सुखेत मॉडल कर मकसद है गांव में प्रदूषण ला कम करना। ये मॉडल के तहत गांव के किसान से गोबर और खेत घर से निकले वाला अन्य कचरा जमा करल जाथे और बदले में गांव वाला मन ला रसोई गैस सिलेंडर के लिए पैसा देहल जाथे। जो कचरा गांव से जमा होयल ओकर निपटारा के लिए वर्मी कंपोस्ट बनाए कर भी काम करल जाथे। यानी सुखेत मॉडल के चार लाभ तो सीधे सीधे नजर आता है। एक तो गांव ला प्रदूषण से मुक्ति मिलत है, दूसर गांव में गंदगी से मुक्ति, तीसर गांव वाला मन ला रसोई गैस सिलेंडर के लिए पैसा और चौथा गांव के किसान मन ला जैविक खाद। राउर मन सोचा ए तरह के प्रयास हमर गांव कर शक्ति कितना ज्यादा बढ़ाए सकत है। यही तो आत्मनिर्भरता कर विषय है। मैं देश कर प्रत्येक पंचायत से कहना चाहत हूँ कि ऐसा कुछ करे कर वो भी अपन यहाँ सोचें। और संगवारी हो, जब हमन एक लक्ष्य लेकर निकल पड़थन तो कोई ना कोई नतीजा मिलना निश्चित होयल। अब देखा ना हमर तमिलनाडु में शिवगंगा जिला कर कांजीरंगाल पंचायत, देखा ये छोटा सा पंचायत हर का करिस। यहाँ पर राउर वेस्ट से वेल्थ का एक मॉडल देख सकता है। यहाँ ग्राम पंचायत हर स्थानीय लोग के साथ मिलकर कचरा से बिजली बनाए कर एक स्थानीय प्रोजेक्ट ला अपन गांव में लगाई से। पूरा गांव से कचरा जमा होयल, ओकर से बिजली बनेल और बचा हुआ उत्पाद ला कीटनाशक के रूप में बेच भी देते हैं। गांव कर ये पावर प्लांट कर क्षमता प्रतिदिन दो टन कचरा कर निस्तारण कर है। एकर से बने वाला बिजली गांव कर गली में जलाए वाला बिजली और दूसर जरूरत में उपयोग होत है। एकर से पंचायत में पैसा तो बचत ही है, वो पैसा विकास के दूसर काम में उपयोग करल जाता है। अब मोला बतावा, तमिलनाडु के शिवगंगा जिला कर एक छोटा सा पंचायत हम सब देशवासी मन ला कुछ करे का प्रेरणा देत है कि नहीं देत है? कमाल करिस है कि नहीं करिस है? मोर दुलरवा देशवासी मन, मन कर बात अब भारत के सीमा तक सीमित नहीं है। दुनिया कर अलग अलग कोना में भी मन कर बात कर चर्चा होयल और विदेश में रहे वाला हमर भारतीय समुदाय के लोग हैं, वो भी बहुत नया नया जानकारी देत रहते। और मोला भी कभी कभी मन कर बात में विदेश में जो अनोखा कार्यक्रम चलत रहेल ओकर बारे में राउर मन के साथ साझा करे में बहुत बढ़ियन लगेल। आज भी राउर मन ला मैं कुछ ऐसा लोग मन से परिचय कराहूँ, लेकिन ओकर से पहले मैं राउर मन ला एक बात सुनाना चाहत हूँ, थोड़ा गौर से सुनिहा।
नमो नमः सर्वेभ्यः। मम नाम गंगा। भवन्तु शृण्वन्तु रेडियो यूनिटी नवति एफ एम, एक भारत श्रेष्ठ भारत। अहम् एकता मूर्त्याः मार्गदर्शिका एवं रेडियो यूनिटी माध्यमे आर्जे अस्मि। अद्य संस्कृतदिनम् अस्ति। सर्वेभ्यः बहवः शुभकामनाएँ अस्ति। सरदार वल्लभभाई पटेल महोदयस्य लोहपुरुषः इति उच्यते। त्रयोदश विंशतिसहस्रतमे वर्षे लोहसङ्ग्रहस्य अभियानं प्रारब्धम्। चतुर्त्रिंशत् अधिकशतं टन् परिमितं लोहस्य गलनं कृतम्। झारखण्डस्य एकः कृषकः मुद्गरस्य दानं कृतवान्। भवन्तु शृण्वन्तु रेडियो यूनिटी नवति एफ एम, एक भारत श्रेष्ठ भारत।
संगवारी हो, भाषा तो राउर मन समझ गए होई हो। ये रेडियो पर संस्कृत में बात करल जात रहिस और जो बात करत रहिन वो हैं आरजे गंगा। आरजे गंगा गुजरात कर रेडियो जॉकी के ग्रुप कर एक सदस्य हैं और उनकर और भी साथी हैं जैसे आरजे नीलम, आरजे गुरु और आरजे हेतल। ये सभी लोग मन मिलकर गुजरात में केवड़िया में ये समय संस्कृत भाषा कर मान बढ़ाए में जुटिन हैं। और राउर मन ला मालूम है ना, एक केवड़िया वही है जहां दुनिया कर सबसे ऊंचा मूर्ति हमर देश कर गौरव स्टैच्यू ऑफ यूनिटी जहां पर है, वो केवड़िया कर मैं बात करत हूँ। और ये सब ऐसा रेडियो जॉकी हैं जो एक साथ कई भूमिका निभाते हैं। एक गाइड के रूप में भी अपन सेवा देते हैं और साथ साथ सामुदायिक रेडियो में भी रेडियो यूनिटी 90 एफएम ओकर संचालन भी करत हैं। ये आरजे मन अपन श्रोता से संस्कृत भाषा में बात करते हैं और ओमन ला संस्कृत के बारे में जानकारी भी उपलब्ध कराते हैं। संगवारी हो, हमर यहाँ संस्कृत के बारे में कहल गई से अमृतम संस्कृतम मित्र सरसम सरलम वचः एकता मूलकम राष्ट्रे ज्ञान विज्ञान पोषकम। यानी संस्कृत भाषा सरस भी है, सरल भी है। संस्कृत अपन विचार, अपन साहित्य के माध्यम से ये ज्ञान विज्ञान और राष्ट्र कर एकता का भी पोषण करेल, ओमे मजबूती भी भरेल। संस्कृत साहित्य में मानवता और ज्ञान कर ऐसा दिव्य दर्शन होयल जो कोई भी आकर्षित हो सकता है। हाल ही में मोला कई ऐसे लोग मन के बारे में जाने कर अवसर मिलिस जो विदेश में संस्कृत पढ़ाई कर प्रेरक काम करते हैं। ऐसा ही एक व्यक्ति हैं श्रीमान रटगर कॉर्टेन हॉस्ट, जो आयरलैंड में संस्कृत कर जाना माना विद्वान और शिक्षक हैं और वहाँ के बच्चा मन ला संस्कृत पढ़ाते हैं। इधर हमारे यहाँ पूरब में भारत और थाईलैंड के बीच सांस्कृतिक संबंध कर मजबूती में संस्कृत भाषा भी एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभात है। डॉक्टर चिरापत प्रपंड विद्या और डॉक्टर कुसुमा रक्षामणि ये दोनों थाईलैंड में संस्कृत भाषा के प्रचार प्रसार में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ओमन थाई और संस्कृत भाषा में तुलनात्मक साहित्य कर रचना भी करीन है। ऐसे ही एक प्रोफेसर हैं श्रीमान बोरिस जाखरिन, रसिया में मॉस्को स्टेट विश्वविद्यालय में ये संस्कृत पढ़ाते हैं।
वहाँ कई शोध पत्र और पुस्तक प्रकाशित करिन हैं। वहाँ कई पुस्तक कर संस्कृत से रूसी भाषा में अनुवाद भी करिन हैं। यही तरह सिडनी संस्कृत स्कूल ऑस्ट्रेलिया में वो प्रमुख संस्थान में से एक है जहाँ विद्यार्थी मन ला संस्कृत भाषा पढ़ाए जाथे। ये स्कूल बच्चा मन बर संस्कृत ग्रामर कैंप, संस्कृत नाटक और संस्कृत दिवस जैसे कार्यक्रम भी आयोजित करेल। संगवारी हो, हाल के दिन में जो प्रयास हुई से ओमे संस्कृत ला लेकर एक नया जागरूकता आई से। अब समय है ये दिशा में हमन प्रयास ला बढ़ाई, हमर विरासत ला सहेजना, ओला संभालना, नई पीढ़ी पर देना, ये हम सबकर कर्तव्य है और भावी पीढ़ी कर ओकर हक भी है। अब समय है ये काम के लिए भी सबका प्रयास ज़्यादा बढ़े। संगवारी हो, अगर राउर मन ए तरह के प्रयास में जुटे कोई भी व्यक्ति मन ला जानत हो, ऐसा कोई जानकारी राउर मन के पास है तो कृपया हैशटैग सेलिब्रेटिंग संस्कृत के साथ सोशल मीडिया पर उनकर संबंध में जानकारी जरूर साझा करी हो। मोर दुलरवा देशवासी मन, अगला कुछ दिन में ही विश्वकर्मा जयंती भी आए वाला है। भगवान विश्वकर्मा ला हमर यहाँ विश्व कर सृजन शक्ति कर प्रतीक मानल जाथे। जो भी अपन कौशल से कोई वस्तु कर निर्माण करथे, सृजन करथे, चाहे वो सिलाई कढ़ाई हो, सॉफ्टवेयर हो या फिर सैटेलाइट, ये सब भगवान विश्वकर्मा कर रूप है। दुनिया में भले ही क्षमता कर पहचान आज नवा तरीका से होता है, लेकिन हमर ऋषि मन तो हजारों साल से स्किल और स्केल पर बल देहिन है। ओमन क्षमता ला, हुनर ला, कौशल ला आस्था से जोड़कर हमर बर जीवन दर्शन कर हिस्सा बनाए देहिन है। हमर वेद में भी कई सूक्त भगवान विश्वकर्मा ला समर्पित करल गई से। सृष्टि कर जितना भी बड़ा रचना है, जो भी नया और बड़ा काम है, हमर शास्त्र में उनका श्रेय भगवान विश्वकर्मा ला देहल जाथे। ये एक तरह से ये बात कर प्रतीक है कि संसार में जो कुछ भी विकास और नयापन होता है वो क्षमता के जरिए ही होता है। भगवान विश्वकर्मा कर जयंती और उनकर पीछे कर भाव यही है और हमर शास्त्र में भी कहल गई से, विश्वस्य कृते यस्य कर्म व्यापारः सह विश्वकर्मा, अर्थात जो सृष्टि और निर्माण से जुड़ल सब कर्म करत है वो विश्वकर्मा है। हमर शास्त्र कर नज़र में हमर आसपास निर्माण और सृजन से जुटल जितना भी क्षमतावान हुनरमंद लोग हैं वो भगवान विश्वकर्मा कर विरासत हैं। इनकर बिना हमन अपन जीवन कर कल्पना भी नहीं कर सकत हन। राउर मन सोच के देखा, राउर मन के घर में कोई बिजली कर समस्या आ जाए तो राउर मन ला कोई बिजली बनाए वाला ना मिले तो का होही। राउर मन के सामने कितना बड़ा परेशानी आ जाही। हमर जीवन ऐसे ही अनेक क्षमतावान लोग मन के वजह से चलेल। राउर मन अपन आसपास देखा, लोहे कर काम करे वाला, माटी कर बर्तन बनाए वाला, लकड़ी कर सामान बनाए वाला, बिजली कर काम करे वाला, घर में पेंट करे वाला मन, सफाई कर्मी मन या फिर मोबाइल लैपटॉप कर मरम्मत करे वाला मन, ये सब साथी अपन क्षमता कर वजह से ही जानल जाथे। आधुनिक स्वरूप में ये सभी विश्वकर्मा हैं, लेकिन संगवारी हो एकर एक और पहलू भी है और वो कभी-कभी चिंता भी कराथे। जो देश में जहाँ कर संस्कृति में, परंपरा में, सोच में हुनर ला, स्किल मैन पावर ला भगवान विश्वकर्मा के साथ जोड़ल गईस हो, वहाँ स्थिति हर कैसे बदल गईस। एक समय हमर पारिवारिक जीवन, सामाजिक जीवन, राष्ट्र जीवन में कुशलता कर बहुत बड़ा प्रभाव रहीस, लेकिन गुलामी के लंबा कालखंड में हुनर मन ला सम्मान देहे कर भावना धीरे धीरे भुलाए देहल गईस। सोच कुछ ऐसा बन गई से कि हुनर आधारित काम मन ला छोटा समझल जाथे और आज देखा पूरा दुनिया सबसे ज्यादा हुनर यानी क्षमता पर ही बल देता है। भगवान विश्वकर्मा कर पूजा भी सिर्फ औपचारिकता से ही पूरा नहीं होही, हमन ला हुनर ला सम्मान देना होही। हुनरमंद होने के लिए मेहनत करना होही। हुनरमंद होए पर गर्व होना चाहिए। जब हमन कुछ ना कुछ नया करी, कुछ ऐसा सृजित करी जेकर से समाज कर हित हो, लोग मन कर जीवन आसान बने, तब हमर विश्वकर्मा पूजा सार्थक होही। आज दुनिया में क्षमतावान लोग मन के लिए अवसर कर कमी नहीं है। प्रगति कर कितना सारा रास्ता आज क्षमता से तैयार होता है। तो आवा ए बार हमन भगवान विश्वकर्मा कर पूजा पर आस्था के साथ साथ उनकर संदेश ला भी अपनाए कर संकल्प करी। हमर पूजा कर भाव यही होना चाहिए कि हमन क्षमता के महत्व ला समझब और क्षमतावान लोग मन ला चाहे कोई भी काम करत हो उनकर पूरा सम्मान होही। हमर पूजा कर भाव यही होना चाहिए कि हमन क्षमता के महत्व ला समझी और क्षमतावान लोग मन ला चाहे वो कोई भी काम करत हो ओमन ला पूरा सम्मान भी देबो।
मोर दुलरवा देशवासी मन, ए समय आज़ादी कर पचहत्तर साल कर है। ए साल तो हमन ला हर दिन नया संकल्प लेना है, नया सोचना है और कुछ नया करे कर अपन जज्बा बढ़ाना है। हमर भारत जब आज़ादी के सौ साल पूरा करही तब हमर ये संकल्प ही ओकर सफलता कर बुनियाद में नजर आही। एकर से हमन ला ये मौका ला जाने नहीं देना है। हमन ला एमे अपन ज़्यादा से ज़्यादा योगदान देना है और ये प्रयास के बीच हमन ला एक बात और याद रखना है, दवाई भी कड़ाई भी। देश में बासठ करोड़ से ज़्यादा वैक्सीन कर डोज देहल जा चुकी से, लेकिन फिर भी हमन ला सावधानी रखना है, सतर्कता रखना है। और हाँ, हमेशा की तरह जब भी राउर मन कुछ नया करिया, नया सोचिया तो उमे मोला भी जरूर शामिल करिया। मोला राउर मन कर पत्र और संदेश कर इंतजार रही। यही कामना के साथ राउर मन ला आए वाला परब कर एक बार फिर से ढेरों ढेर बधाई। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।